हेलो फ्रेंड्स, आज हम seven hundred round eight seven hundred eight round का डिवीज़न टू का प्रॉब्लम सी वन के एल सी एम और इजी वर्जन ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो प्रॉब्लम में अपने को दो वैल्यूज़ दी गई हैं एन और के, और क्योंकि ये इजी वर्जन है इसलिए यहाँ पे जो के की वैल्यू है वो फिक्स कर दी गई है और वो तीन है। और अब पूछा अपने से ये गया है कि अपने को के वैल्यूज़ के वैल्यूज़ फाइंड करनी है जिनका सम होना चाहिए क्या, एन होना चाहिए, और उनका जो एलसीएम होना चाहिए ना उन तीनों वैल्यूज़ का वो होना चाहिए एन बाई टू से छोटा। अच्छा, तो मान लीजिए हमने कुछ values A one, A two, A three find करी, तो इनका जो सम होना चाहिए ना वो एन होना चाहिए, और इनका जो कंपोजिट एलसीएम है ए वन, ए टू और ए थ्री का, इनका लेस देन होना चाहिए एन बाई टू से। अच्छा, तो अब ये प्रॉब्लम में एक चीज़ जो दिमाग में आनी चाहिए और वो इसमें काफ़ी काम आएगी, वो ये चीज़ है कि अगर हम एलसीएम ऑफ निकालें वन कॉमा और किसी वैल्यू एक्स का, तो वो क्या आएगा, वो आएगा एक्स। मतलब अब मैं आपको सिंपल डेफिनेशन में एलसीएम क्या होता है बता देता हूँ। एलसीएम एक ऐसी छोटी से छोटी वैल्यू होती है, एक ऐसी छोटी से छोटी वैल्यू, जैसे हमने कहा कि LCM of A comma B is equal to C, अगर हमने ये कहा, इसका मतलब सी एक ऐसी छोटी से छोटी वैल्यू है जो ए से भी डिवाइड होगी और बी से भी डिवाइड होगी। तो यहाँ पे जो हमारा एक्स है ना वो वन से भी डिवाइड होगा और एक्स से भी पूरा का पूरा डिवाइड होगा। तो ये जो फॉर्मूला है ना वो इस प्रॉब्लम में काफ़ी काम आने वाला है। तो मैं लॉजिक आपसे अब डिस्कस कर लेता हूँ कि इसका लॉजिक क्या होगा। तो जो हमें एन दिया हुआ है ना, अब हम सबसे पहले ये देखेंगे कि एन ऑड है या एन इवन है। अगर एन ऑड हुआ ना तो सबसे पहले ऑड के केस डिस्कस कर लेते हैं कि अगर एन ऑड हुआ, एन ऑड हुआ मतलब क्योंकि हमारा एन जो है यहाँ दिया गया है ना वो ग्रेटर देन थ्री दिया हुआ है। अच्छा, तो अगर एन ऑड हुआ तो हमें एक तो वैल्यू वन ले ली हमने, अब हमारे पास बची कितनी वैल्यूज़, अब हम दो वैल्यूज़ और ले सकते हैं क्योंकि हमारा यहाँ पे के जो तीन हुआ है, मतलब हमको तीन वैल्यूज़ फाइंड करनी है और हमने एक वैल्यू ऑलरेडी वन मान ली, ठीक है। तो अब हमको बाकी की बची दो वैल्यूज़ को और फाइंड करना है। तो अगर आपको जो मैंने पीछे पीछे समझाया था वह भूले नहीं होंगी तो वो ये वैल्यूज़ होंगी। ये वैल्यूज़ कैसे होंगी ये मैं आपको इधर एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। जैसे n minus one by two क्या होगी एक, ये कुछ भी हो लेकिन n माइनस वन जो होगा वो एक इवन वैल्यू होगी अगर n ऑड हुआ तो, ठीक है ना। तो n minus one by two, अब इन तीनों का क्या होगा, देखिए ये जो वन है ना, वन और इसका एलसीएम क्या होगा n minus one by two, one और इसका एलसीएम क्या होगा n minus one by two, और बाकी जो बची ये दो वैल्यूज़ हैं इनका एलसीएम क्या होगा n minus one by two, और ये छोटा ही होगा ही होगा एन बाई टू से, ठीक है। आपको ये बात समझ में आ गई ना। तो ये हो गया ऑड का केस। ऑड का केस मैंने कैसे बताया कि अगर ऑड है तो आप सबसे पहले तो एक वन बाहर ले लो, बची हमारे पास दो वैल्यूज़, दो पोजीशंस बची। अब उनके करस्पॉन्डिंग अब हमें पता है कि अगर एन ऑड है तो एन माइनस वन क्या होगा, इवन होगा। अच्छा, अगर ये इवन हुआ तो ये जो वैल्यूज़ होंगी ना ये दो वैल्यूज़ हमने ले ली। अच्छा अब देख लीजिए आप n minus one by two plus n minus one by two जब इसका सम करेंगे वो आ जाएगा एन और इनका जो एलसीएम होगा ना, क्योंकि वन का एलसीएम इसके साथ क्या आएगा? N minus one by two जो मैंने आपको पहले समझाया है, इसका LCM n minus one by two और जो दो n minus one by two होंगे, उनका खुद n minus one by two LCM हो जाएगा, जो कि एन बाई टू से बड़ा होगा। तो ये मैंने डिस्कस कर दिया ऑड का केस। अब हम इवन का केस डिस्कस कर लेते हैं कि अगर एन जो हमारा हुआ, वो इवन हुआ तो क्या हुआ, ठीक है? इसमें भी दो सब केस बनेंगे। एक सब केस ये बनेगा कि अगर हमारा एन इवन हुआ और अगर एन बाई टू भी इवन हुआ हमारा, अगर हमारा एन बाई टू इवन हुआ, इसका मतलब है कि हमारे पास तीन पोजीशंस हैं, ये ये और ये। तो मैंने कर दिया कि मेरी एक एन बाई टू मैंने एक ले लिया वैल्यू, अब हमारी बची, अब हमारा जो सम बचा ना वो एन बाई टू बचा। अब इस सम से हमें दो वैल्यूज़ और निकालनी है। अब वो दो वैल्यूज़ क्या हो सकती हैं, आप खुद ही सोचिए कि अगर एन बाई टू इवन हुआ, देखिए एन जो था पहले से इवन था, हमने एक वैल्यू ले ली n by two, n by two क्यों ली वो अभी आपको आगे पता चलेगी। तो एन बाई टू हमने एक वैल्यू ले ली, अब जो बाकी का एन बाई टू बचा n minus n by two से, तो एन बाई टू जो बचा अगर ये इवन हुआ तो क्या करेंगे, वो मैं आपको इधर दिखाई दे रहा हूँ। अगर ये इवन हुआ ना एन बाई टू, तो इसका मतलब है कि n by two, n by two by two, ये दो वैल्यूज़ हम ले सकते हैं, मतलब एन बाई फोर और एन बाई फोर, ये तीन वैल्यूज़ हमारी आंसर में आ सकती हैं कि नहीं आ सकती हैं, क्योंकि इनका जो सम होगा वो एन होगा और इनका जो एलसीएम होगा, आप देख लीजिए एन बाई फोर, इनका जो एलसीएम होगा वो भी क्या होगा एन बाई टू, क्योंकि एन बाई टू से एन बाई टू कटेगा और एन बाई टू जो है ना उसको एन बाई फोर भी काट सकता है और वो टू टाइम्स आएगा अगर एन बाई फोर काटेगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब है कि हमारी तीन वैल्यूज़ कुछ इस तरीके से होंगी, n by two, n by four, n by four. इसका इसका एलसीएम होगा एन बाई टू, इसका इसका एलसीएम होगा एन बाई फोर और एन बाई टू और एन बाई फोर का एलसीएम क्या होगा एन बाई टू, और क्योंकि ये हमारी कंडीशन है कि ये हमारा एन बाई टू बराबर हो सकता है, तो ये तो मैंने ये केस एक प्रूफ कर दिया कि अगर हमारा एन इवन है, ठीक है, और एन बाई टू भी हमारा इवन है। अब हमने कहा कि अगर एन इवन है, मान लीजिए एन इवन है और हमारा जो एन बाई टू हुआ वो ऑड हुआ, तो उस केस में क्या करेंगे वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ओके, तो हमारे पास तीन पोजीशंस हैं, एक पोजीशन को हमने एन बाई टू रख दिया है, ठीक है ना। तो अब हमारे अब ये एक लास्ट केस बचा है कि अगर एन बाई टू जो हमारा हुआ ना वो ऑड हुआ तो हम इन तीन पोजीशंस को कैसे चुनेंगे। सॉरी, अभी हमने एन बाई टू नहीं रखा है, अभी हम इन तीन पोजीशंस को हमें चुनना है, ठीक है। अगर एन बाई टू ऑड हुआ, अच्छा अब मेरी एक बात सुनिए आप लोग, क्योंकि एन जो बड़ा होगा ना वो तीन से बड़ा होगा, सवाल में हमें दिया हुआ है। तो अगर हम पहली वैल्यू टू चुन लें, ठीक है ना, पहली वैल्यू अगर टू चुन लें तो बाकी की बची वैल्यू क्या होंगी, बाकी बचा कितना, एन बाई टू बचा। अच्छा, अगर एन बाई टू ऑड हुआ तो n minus two by two even होगा ही होगा, ये बात क्लियर है आपको, ठीक है ना। इसका मतलब ये हुआ कि हम अगर टू ले लें और n minus two by two, n minus two by two, ये तीन वैल्यू ले, वैल्यूज़ ले लें तो हमारा आंसर सेटिस्फाई हो जाएगा, क्योंकि जो टू और n minus two by two का एलसीएम जो होगा वो n minus two by two होगा, और इन दोनों का एलसीएम भी n minus two by two होगा, और टू और एन माइनस टू बाई का टू का एलसीएम भी n minus two by two होगा, जो कि छोटा होगा एन बाई टू से, ठीक है। तो ये मैंने आपको डिस्कस कर दिए हैं जो हमारे लॉजिक थे, और अगर आपको कोड चाहिए होगा तो कोड की लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसे आप देख सकते हैं। और अब मैं हार्ड वर्जन को डिस्कस करने वाला हूँ। ओके, अब हार्ड वर्जन, तो हार्ड वर्जन में और इजी वर्जन में सिर्फ इतना डिफरेंस है कि इजी वर्जन में जो के था वो हमारा तीन था, लेकिन अब जो हमारा के होगा वो तीन और एन के बीच में होगा, और जो एन की मैक्सिमम वैल्यू है वो इस क्वेश्चन में दी हुई है ten to the power nine तक जा सकती है। अच्छा, और लेकिन एंड में हमें यह भी दिया हुआ है कि जो के की वैल्यू है, के की value less than equal to ten to the power five होगी। मतलब कि ये जो यहाँ पे दिया हुआ है अब इससे हमें मतलब नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में दे दिया गया है कि हमारी के की वैल्यू मैक्सिमम कितनी जा सकती है, ten to the power five तक। इसका मतलब अब हमें ten to the power nine को बॉदर नहीं करना है और ten to the power five तक ही हमारा ten to the power five तक मान के ही हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे कि के की वैल्यू, मतलब कि जो हमारा एन दिया हुआ है उसको हम ten to the power five distinct digits में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ten to the power five हमारी कॉम्प्लेक्सिटी में आता है, तो इसको ध्यान में रख के हम अपना, अब अपना प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। अच्छा, तो जो इजी वर्जन हमने सॉल्व किया था ना और जो हार्ड वर्जन है, बस बहुत छोटा सा डिफरेंस है इसमें। वो डिफरेंस मैंने आपको बताया था इजी वर्जन में, और वो डिफरेंस ये होगा, मैंने आपको क्या बताया था कि LCM of one of any value is equal to that value, okay. तो अब हम क्या करेंगे ना, जो हार्ड वर्जन है हमारा, मान लीजिए एन एक दिया हुआ है और एन को हमें के डिस्टिंक्ट में बदलना है, तो हम क्या करेंगे ना, हम ये करेंगे कि के माइनस थ्री वन प्रिंट करा लेंगे, और जो बाकी के तीन बचे वो कैसे फाइंड करेंगे, वो जो हमने इजी क्वेश्चन में जो जितनी भी टेक्निक्स थी सीखी थी इजी वर्जन में, उन सारी टेक्निक्स का इस्तेमाल करके हम बाकी की बची तीन वैल्यूज़ प्रिंट करा लेंगे। मतलब के की वैल्यू, ठीक है, मैं आपको अभी एक एग्जांपल से समझा दे रहा हूँ।
ओके तो अभी यहाँ पे के की वैल्यू कितनी दी हुई है? फाइव। तो मैंने क्या कहा था? मैंने कहा था कि हम के माइनस थ्री वन ले लेंगे मतलब कि यहाँ पे फाइव माइनस थ्री मतलब दो, एक ले लेंगे मतलब पाँच पोजीशंस हैं। तो पाँच पोजीशंस में दो पोजीशन पे हमने वन ले लिया, क्योंकि हमें पता है कि जो वन का एलसीएम किसी के साथ भी होगा वो खुद वही वैल्यू होगी जो इस जगह पे होगी, ठीक है ना। अब हमें, हमारे पास बची कितनी वैल्यूज़? अब हमारे पास बची तीन वैल्यूज़, और जो हमारा सम बचा वो कितना बचा? सात, ठीक है ना। अब इजी वर्जन में अगर हम होते तो इस सात के लिए कौन सी तीन वैल्यूज़ निकालते? ये सात हमारा क्या है? ऑड है। तो ऑड के लिए मैंने क्या बताया था? ऑड के लिए मैंने बताया था कि एक और एन बाई टू और एन बाई टू, ठीक है ना। तो वन और sorry n minus one by two, n minus one by two, तो ये हो जाएगा seven minus one by two, seven minus one by two, तो वन थ्री थ्री। तो ईजी वर्जन का जो मैंने आपको लॉजिक बताया था ना, उससे ये तीन वैल्यूज़ निकाल लीजिए और ये ऐसे करके हो जाएंगी। और आप देख सकते हैं कि ये छः और ये तीन नौ, और इनका एलसीएम जो होगा वो हर हाल में ही तीन होगा, जो कि होगा हमारा एन जो कि नाइन है और बाई टू मतलब कि तीन होगा, चार से छोटा ही होगा। तो जो बाकी की, जैसे मैंने आपको बोला ना कि k minus one, k minus three values को वन ले लीजिए और बाकी जो थ्री वैल्यूज़ बची उस, उसके तीन जो बचे हुए वैल्यूज़ हैं उनको उसी फॉर्मूले से निकाल लीजिए जो हमने इजी वर्जन में डिस्कस किया हुआ है, ठीक है ना। तो बस इजी और हार्ड में इतना ही सही डिफरेंस था कि जो हम एक्स्ट्रा वैल्यू हैं उनको वन ले लेंगे और बाकी की जो बची हमारी, जो बाकी की बची n minus k minus three, जो बाकी का ये जो डिजिट बचा है ना, इसकी तीन जगह पे हम लोग इनको भी तीन जगह से डिवाइड कर लेंगे और उसको डिवाइड करने का जो हमें लॉजिक इजी वर्जन में सीखा था वही वर्जन से हम लोग इन तीन डिजिट्स में इसको डिवाइड कर देंगे। तो I think ये हार्ड वर्जन भी हो गया है और जो मैंने कोड लिखा हुआ है उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो ये हमारा जो सी वन और सी टू है वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। Okay, thank you.